jdu के एक बार फिर से nitish kumar अध्यक्ष बने। हमारे साथ हैं केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह जी। गिरिराज जी, ललन सिंह का इस्तीफा हो गया और नीतीश ने एक बार फिर से पार्टी की कमान संभाल ली। हालांकि वो बनना तो गठबंधन के संयोजक बनना चाहते थे, प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार बनना चाहते थे, लेकिन अपनी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बने, तो क्या वो राहें एक मैसेज दिया अपने गठबंधन के साथियों को?
उनको प्रधानमंत्री बनने से जितनी खुशी होती उससे ज़्यादा खुशी हुई आज तिबारा अध्यक्ष बनने। अब देखे नहीं, कहा मैं तो तैयार हूं, अब समझ लेते हैं, तो वो बहुत खुश हैं। जदयू के लोग अभी टीवी पर कह रहे थे मेरी लुटिया ही गायब होने वाली थी, तो लुटिया बच गया तो इससे बड़ा बड़ा खुशी और क्या होगा।
लेकिन आप तो नारे भी लग रहे हैं कि प्रधानमंत्री कैसा हो, nitish kumar जैसा हो, और पूरी पार्टी मान के चल रही है कि प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार वही होंगे अब।
अगर जदयू को प्रधानमंत्री बनाना होगा तब ना, ये देश बनाता है। nitish kumar पहला मुख्यमंत्री का पद तो बचा लें। लालू जी रोज बेचारे अपने बेटे के लिए प्रार्थना कर रहे हैं, आई रोज छक्का पंजा का खेल दिखा रहे हैं, कभी बाएं कभी दाएं। लालू जी अब एक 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 पाई का हिसाब लेंगे। इनके सामने अब एक ही रास्ता है कि जाकर के शरणम गच्छामि हो जाएं, दूसरा कोई रास्ता नहीं है, और तेजस्वी को मुख्यमंत्री बना दें।
लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि लालू यादव के नज़दीक ज़्यादा ज़्यादा जा रहे थे ललन सिंह, ऐसे में एक bjp को मैसेज देने के लिए nitish kumar ने एक कदम उठाया। क्या एनडीए के रास्ते खुल रहे हैं उनके लिए?
ना ना ना, कौन कहा? bjp का तो एक एक कार्यकर्ता का दरवाजा बंद है उनके लिए। अब तो ये लालू जी उनसे हिसाब किताब लेंगे कि बनाओ जल्दी तेजस्वी को मुख्यमंत्री, नहीं तो हम पार्टी तोड़ने में महारथ ले लिया हूं। सचमुच में बिहार में सबसे पहले लालू जी ने ही पार्टियों को तोड़ा है, तो नीतीश जी के पार्टी को भी तोड़ देंगे, पैदले उनको आ जाएंगे और फिर तेजस्वी अध्यक्ष बन जाएंगे मुख्यमंत्री।
लेकिन आपके सहयोगी जीतन राम मांझी हैं, वो तो कह रहे हैं कि उनके पास एक ही रास्ता है, एनडीए का रास्ता, यानी कि रास्ता वो खोलने की बात कर रहे हैं।
अरे भाई, वो कह रहे हैं बड़े नेता हैं, मैं उनकी बात का नहीं काटता हूं, लेकिन मेरे ऊपर भी तो कुछ भरोसा कीजिए।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। ये हैं गिरिराज सिंह जी, कह रहे हैं कि लालू यादव उनसे एक एक पाई का हिसाब लेंगे।